Hello, good evening everyone. मैं डॉक्टर स्वाति शर्मा English Sutraa में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आप लोगों के लिए आरपीएससी के बैच से संबंधित जो उन्होंने नया सिलेबस दिया है उसमें उन्होंने जो टर्म्स दी हैं उनमें से कुछ टर्म्स के मैं आप लोगों को आज क्वेश्चंस करवा रही हूँ। उसके साथ साथ मैं आपको समझाती हुई भी चलूँगी। इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया था लेकिन वो ख़राब हो गया, समय की कमी की वजह से मैं छोटा ही बना पा रही हूँ वीडियो। और आप देख ही रहे हैं इस समय काफ़ी लेट हो रहा है जब मैं उसको बना रही हूँ। इससे पहले पूरा एक वीडियो बना और वो ख़राब हो गया, आ, बीच में ही बस आवाज़ आ रही थी और वीडियो रुक गया था। तो अब इसीलिए मैं अब एक छोटा वीडियो बना रही हूँ और बाकी का इसे कंटिन्यू करूँगी कल। आ, तो मतलब और दूसरी बात मैं आप लोगों से ये चीज़ कहना चाहूँगी कि मैं इस बैच को तीन चार दिन बाद मैं इसमें पूरा प्रॉपरली रेगुलर जो है वो हो पाऊँगी, क्योंकि अभी तो मुझे इतना समय नहीं मिल पा रहा है, लेकिन अब तीन चार दिन बाद मैं रेगुलर जो है इसमें हो जाऊंगी। तो अब आप इसमें अभी जितना भी मुझसे हो पाएगा उतने मैं क्वेश्चंस आप लोगों को करवा देती हूँ। यूपीटीजीटी का नया बैच हमारा स्टार्ट हो गया है और जो भी इस बैच को लेना चाहते हैं वो हमें इस कांटेक्ट कर सकते हैं seven eight nine five nine three seven double three eight पर। और प्लीज़ फ़ीस के बारे में यहाँ पूछकर या फ़ीस के बारे में फ़ोन पर पूछकर कि आपकी फ़ीस बहुत ज़्यादा है कहकर हमें शर्मिंदा ना करें, क्योंकि फ़ीस तो जितनी है उतनी ही रहेगी, कम तो होगी नहीं। तो प्लीज़ ना हमें एम्बेरस ना करें, हमें अच्छा नहीं लगता। और अगर आप यूट्यूब पर ही पढ़ना चाहते हैं तो बहुत सारा कंटेंट यूट्यूब पे है, क्वालिटी कंटेंट है, बहुत से लोगों ने यूट्यूब से भी यूपी टीजीटी पीजीटी निकाला है, तो प्लीज़ आप उसे देख लीजिए। फीस के बारे में क्या है कि प्लीज़ हमें एम्बेरस ना करें। चलिए, पहला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए। आज जो टर्म्स लिए हैं मैंने, Gothic फिक्शन और Gothic फिक्शन था, Renaissance है और romanticism, stream of consciousness, sonnet लिया था। अब मैं अभी देखती हूँ मैं कितना करवा पाती हूँ। और पहला जो है मैं आप में इसमें बताऊं कि ये जो है क्वेश्चन है, its narratives deal with its narrative deal with super deals with supernatural, mysterious or ghastly events and the apprehension or production of terror, and which we were usually situated in wild, stormy landscapes, eerie manors or castles. This is the description of. देखिए, Gothic fiction जो है that came in the 18th century, mostly in 1790s. Gothic जो word है that has been taken from the Germanic tribe Goths. और ये जो fiction था ये एक तरीके से जो और नॉवेल्स थे एटीन सेंचुरी में, एंटी सेंटिमेंटल भाई जो नॉवेल्स थे जैसे डैनियल डीफो ने लिखे थे और सैमुअल रिचर्डसन के, हेनरी फील्डिंग के इनके नॉवेल्स आए थे, उससे बिल्कुल हटकर ये नॉवेल्स थे। इन नॉवेल्स की जो बैकग्राउंड होती थी that was in एक कैसल में हुआ करती थी, किले में। मध्यकालीन युग में ये नॉवेल्स जो हैं वो दिखाए सेट किए जाते थे। बैकग्राउंड बेसिकली जो कैरेक्टर्स होते थे सुपर नेचुरल बीइंग्स इसमें हुआ करते थे और इसमें डर, सुपर नेचुरल एलिमेंट्स, कैसल, कुल मिला के बहुत रहस्यमयी सा जो है वो माहौल बनता था। इस नॉवल के कुछ जो आपके नॉवल के एग्जाम्पल्स हैं, जैसे हॉरेस वॉलपोल का है the castle of Otranto, mysteries of Udolpho, Monk और इसके अलावा फ्रैंकेनस्टीन, मैरी शेले का फ्रैंकेनस्टीन जिसे द मॉडर्न प्रोमेथ्यूज, ये सारे नॉवल गोथिक नॉवेल्स हैं जिसमें एक सुपर नेचुरल एलिमेंट्स का और डार्क एलिमेंट्स का जो है वो सम्मिश्रण दिखाया गया है। तो बेसिकली ये जो नैरेटिव होता है ये रहस्यमयी, डरावना, तो जो वाइल्ड स्टॉर्मी लैंडस्केप्स होते हैं, ईरी डरावने कैसल्स होते हैं, तो ये किसका जो है वो एग्जाम्पल है, that is the example of Gothic fiction. ये गोथिक फिक्शन का एग्जाम्पल है। Now the next one is it's a genre of fiction. अभी मैंने यही चीज़ बताई, ये एक फिक्शन का वो जॉनरा है जिसमें रहस्य, सुपर नेचुरल हॉरर होता है, हॉरर होता है और ये डार्क कैसल्स जो हैं उसमें इसका जो बैक, इसकी स्टोरी जो है वो सेट होती है, तो इसे क्या कहते हैं, Gothic fiction. That is Gothic fiction. Gothic fiction के लिए ये यूज़ किया जाता है। Whose novel is the Castle of Otranto? अपने आप में अतरंगी नॉवेल्स होते हैं। ये जो कैसल ऑफ ओट्रेंटो है ये लिखा है हॉरेस वॉलपोल ने, that is written by Horace Walpole. The first person who coined the term metaphysical was, एक सबसे पहले यहाँ पर देखिए जो मेटाफिजिकल वर्ड है, मेटा बियॉन्ड एंड फिजिकल, तो बियॉन्ड फिजिकल थिंग्स, जो शारीरिक चीज़ों के परे, उसे मेटाफिजिकल कहा जाता है। ये मेटाफिजिकल जो पोएट्स थे इनका एम था अपनी लर्निंग को शो करना। ये सेवनटीन सेंचुरी के राइटर्स थे। इनमें जॉन डन को जो कहा जाता है founder of metaphysical school of poetry. ये जो राइटर्स थे ये हेट्रोजीनियस आइडियाज़ को वायलेंटली योग करते थे, यानी कि फार फैचेड जो इमेजेस थी, कंसीट्स यूज़ किया करते थे। ऐसी इमेजेस यूज़ करते थे, दो ऐसी चीज़ों को कंपेयर करते थे जिनका आपस में कोई लेना देना नहीं। इनकी भाषा जो है वो बहुत ही ज़्यादा पेडेंटिक हुआ करती थी और ये खुद को एडमायर करवाना ज़्यादा पसंद करते थे एज़ कंपेयर टू लोगों के समझ में है। जॉन डन की अगर आपने पोएम्स पढ़ी हैं, अ वेलेडिक्शन फॉरबिडिंग मॉर्निंग, जिसमें उन्होंने अपने आप को जो है मूविंग फुट ऑफ कंपस और अपनी बिलावेड को फिक्स फुट ऑफ कंपस से कंपेयर किया है, तो ये एक कंसीट का एग्जाम्पल है फार फैचेड इमेजेस का। इसके अलावा इसमें उन्होंने और भी कंसीट्स यूज़ करे हैं। जब उन्होंने जो प्लैनेट्स के जो मूव करने को जो है वो स्पिरिचुअल लवर्स के से कंपेयर किया है। तो ये जो चीज़ें हैं ये या इनकी जो लाइंस वो जो भाषा होती थी वो बहुत ही कोलोकियल भाषा का यूज़ करते थे। लेकिन सबसे पहले ये टर्म यूज़ किसने करी? ये टर्म सबसे पहले यूज़ करने में अब यहाँ पे स्टूडेंट्स ये कंफ्यूज होते हैं कि मेटाफिजिकल टर्म ड्राइडन ने यूज़ करी है या ये इसे डॉक्टर सैमुअल जॉनसन ने करा है या विलियम ड्रमोंड कहाँ से आ गया। तो मैं आपको बताती हूँ, 1630 में एक स्कॉटिश राइटर विलियम ड्रमोंड ने ये टर्म जो यूज़ करी थी अपने कंटेम्प्रेरी राइटर्स के साथ यूज़ करा था कि do not use metaphysical ideas in your writings. उन्होंने अपने कंटेम्प्रेरी राइटर्स से मेटाफिजिकल यूज यूसेज को करने से मना किया था। तो William Drummond was the first person who used this term metaphysical for uh, his contemporary writers not to use that metaphysical uh, जो वोकैबुलरी। तो मेटाफिजिकल वर्ड्स को वो यूज़ ना करें। तो विलियम ड्रमोंड जो कि स्कॉटिश राइटर थे, ये टर्म टेक्निकली सबसे पहले उन्होंने यूज़ करा था। Technically this term was used first by William Drummond. तो ड्रमोंड के द्वारा इस टर्म को यूज़ किया गया था। अगर सारे दे रखे हैं तो विलियम ड्रमोंड आएंगे। Now the next question is, who says the metaphysical poets were men of learning and to show their learning was their whole endeavor? किसने कहा है कि मेटाफिजिकल पोएट्स जो हैं वो बहुत पढ़े लिखे थे और उनका एक ही प्रयास था अपने लर्निंग को शो करना, वो एडमायर होना पसंद करते थे समझ में आने को छोड़कर। ये कहा है डॉक्टर सैमुअल जॉनसन के द्वारा ये कहा गया है, जो उन्होंने ये चीज़ कही है अपने लाइव्स ऑफ पोएट्स में। लाइव्स ऑफ पोएट्स उनका एक वर्क, एक बायोग्राफीज है, कलेक्शन ऑफ बायोग्राफीज, जिसमें 52 राइटर्स की बायोग्राफी है और उसमें उन्होंने ये टर्म यूज़ किया करा है कि ये जो मेटाफिजिकल पोएट्स थे कि सेवनटीन सेंचुरी में एक जो लोग थे, जो एक, एक अलग ही तरीके के राइटर्स थे जिनका एक ही एम था, just to show off their learning. Whose essay is the metaphysical poets? Metaphysical poets को बहुत लंबे समय तक लोग भूले रहे, उन्हें रिवाइव करने का श्रेय जो जाता है, यानी कि उन भूले बुसरे मेटाफिजिकल पोएट्स को याद दिलाने का श्रेय जाता है T S Eliot, modern writer T S Eliot को जाता है। इन्होंने आ, जो आ, अपना एसे लिखा द मेटाफिजिकल पोएट्स, उसमें उन्होंने इन इन पोएट्स को याद करा और दूसरों को भी उन्होंने याद दिलाया।
जो बहुत फेमस टर्म टी एस इलियट ने यूज़ करा है, unification of sensibility and all that, तो जस्ट बस इन्हीं चीज़ों की वजह से दोबारा रिवाइव करा है ट्वेंटी सेंचुरी में टी एस इलियट ने। Now the next one is display of learning, expression to new thoughts, अपनी लर्निंग को दिखाना, नए थॉट्स को अपने वर्क्स में स्थान देना, इंटेलेक्चुअल अपील करना, फार फैचड इमेजेस यानी कि कंसीट्स यूज़ करना, मिस्टिकल टचेस देना, ये सारे जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ये कैरेक्टरिस्टिक्स हैं मेटाफिजिकल स्कूल ऑफ पोइट्री के, ये कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। John Donne affects the metaphysics. This is the derogatory remark for Donne. John Donne affects metaphysics not only in his satires but also in his amorous verses. ये टर्म मेटाफिजिक्स यूज करा था ड्राइडन ने। Dryden who was the first official poet laureate. ये टर्म जॉन ड्राइडन के द्वारा यूज करा गया है डन के लिए। Heterogeneous ideas yoked by violence together, these are the words of Doctor Johnson about heterogeneous अतरंगी ideas को violently put together, कि बिल्कुल दो अलग चीज़ों को एक साथ रख देना। ये डॉक्टर जॉनसन ने किसके लिए कहा है? ये कहा है उन्होंने मेटाफिजिकल पोएट्स के लिए ये टर्म यूज़ किया है। Cleveland, Marvell, Cowley are associated with the metaphysical poetry. Cowley, Abraham Cowley, जिन्होंने काउलियन ओड की भी जो है इरेगुलर ओड स्टार्ट करे। Cleveland, Marvell, Andrew Marvell to his Coy Mistress जिन्होंने लिखी है। ये सारे जो राइटर्स हैं ये मेटाफिजिकल स्कूल को बिलोंग करते हैं। तो इन्होंने दे राइट, उन्होंने कैसी पोइट्री लिखी है? दे रॉट सेक्युलर पोइट्री। इन्होंने पोइट्री कैसी लिखी है? Secular. Herbert Vaughan, Herbert, Vaughan, Crashaw, Traherne are associated with the metaphysical poetry. They write. इन्हों उससे पहले जो काउले ने और जो पोइट्री लिखी है उन्होंने सेक्युलर लिखी है, और इन्होंने जो लिखी है दे रॉट रिलीजियस पोइट्री। इन्होंने हर्बर्ट वॉघन ने इन्होंने रिलीजियस पोइट्री लिखी है। Wit abstracted from its effects upon the hearer may be more rigorously and philosophy considered as a kind of discordia concors, a combination of dissimilar images or discovery of occult resemblance in things apparently unlike. This is the excerpt from Life of Cowley. The phrase discordia concors, which is used to refer metaphysical poetry, is used by. सबसे पहले मैं आप लोगों को ये टर्म बता दूं कि ये discordia concors का मतलब ये है कि जब जो यूनिटी है, यूनिटी ऑफ आइडियाज़ जो है वो बिल्कुल ऐसी चीज़ों से पाया जाए, अनहार्मोनियस चीज़ों से यूनिटी प्राप्त करने का, यानी कि बिल्कुल ऑपोजिट चीज़ों से यूनिटी प्राप्त करने का जब प्रयास किया जाए तो वो किसके, वो कौन कर सकता है, जो उन्होंने पहले भी कहा है कि heterogeneous ideas are put together violently, कि योक्ड टुगेदर वायलेंटली। तो डिस्कॉर्डिया कॉन्कर्स मतलब होता है कि बिल्कुल तार्किक असंगत चीज़ों के माध्यम से यूनिटी को, सामंजस्य को प्राप्त करने की कोशिश करना। यह टर्म डिस्कॉर्डिया कॉन्कर्स यूज़ करा है डॉक्टर सैमुअल जॉनसन ने। किसमें यूज़ करा है? अपने work the life of Cowley. Life of Cowley is the part of lives of English poets, जिसमें 52 पोएट्स की बायोग्राफी है और ये उन्होंने कहा किसका है ये work, that is by doctor Johnson. This is the term which is applied to the poetry of John Donne. ये भाई ये टर्म जो है भाई देखिए, अगर ड्रमोंट, जॉनसन और ड्राइडन तीनों एक साथ दे रखे होते हैं तो मेटाफिजिकल वर्ड ड्रमोंट ने सबसे पहले यूज़ करा था, मगर उन्होंने केवल अपने कंटेम्प्रेरी पोएट्स के लिए यूज़ करा था। लेकिन जो डन के लिए और डन के जो साथी और पोएट्स थे उनके लिए ये टर्म सबसे पहले डॉक्टर सैमुअल जॉनसन के द्वारा यूज़ की गई थी, जिन्होंने लिया था ड्राइडन के phrase he affects the metaphysics, the term is the metaphysical poets. तो मेटाफिजिकल पोएट्स जो टर्म सबसे पहले किसने यूज़ करी है? डॉक्टर सैमुअल जॉनसन ने। The term Renaissance is used by the French historian in 1855. Who is he? सबसे पहले चलिए बात करते हैं Renaissance जो वर्ड है, this is Renaissance. Most of uh, many people pronounce it Renaissance, but I pronounce it Renaissance, and uh, obviously you can uh, hear the pronunciation uh, on Google as well. Uh, that ये Renaissance जो है, जब ये मूवमेंट इटली में आया था, Renaissance means revival of learning. कौन सी learning? Greek and Latin learning का रिवाइवल हुआ था। तो जब ये मूवमेंट इटली में आया था तो इसका कोई नाम नहीं था। जब इटली से फ्रांस गया तब भी इसका कोई नाम नहीं था। फ्रांस से इंग्लैंड में पहुंचा तब भी इसका कोई नाम नहीं था। इस मूवमेंट को रिवाइवल ऑफ लर्निंग, यानी कि ग्रीक और यानी क्लासिकल लर्निंग, ग्रीक और रोमन लर्निंग का जो रिवाइवल हुआ था उसे नाम Renaissance जो दिया था, that was given in nineteen century. और किसके द्वारा दिया गया था? जूल्स मिशलेट के द्वारा। This name was given by Jules Michelet. ये फ्रेंच हिस्टोरियन ने अपनी बुक में ये टर्म दिया था Renaissance.
Marlowe's Hero and Leander is the product of. Marlowe की जो पोएम है हीरो एंड लिएंडर, ये पोएम प्रोडक्ट ऑफ Renaissance है। इस पोएम को वो कंप्लीट उन्होंने नहीं किया था, it was completed by Chapman. Chapman की इससे प्रसिद्धि जो है वो काफ़ी बढ़ी थी। इवन शेक्सपियर ने भी आ, इस पोएम की लाइन को अपने प्ले में कोट करके मार्लो को एक श्रद्धांजलि जो है वो दी थी। तो दिस, ये जो हीरो एंड लिएंडर जो पोएम है, it shows clear cut influence of Renaissance. तो ये है the Renaissance influence. Now the next question is Zwingli, Martin Luther and John Calvin, ये जाने जाते हैं, ये Renaissance थियोलॉजियंस हैं। ये वो लोग थे जो चर्च में सुधार जो है वो चाहते थे। मार्टिन लूथर थे जो है वो चर्च में पूर्णतया जो है एक जिसे कहना चाहिए रिफॉर्मेशन की जो शुरुआत है वो उनके द्वारा की गई थी कि चर्च में पूरी तरीके से रिफॉर्म जो है वो आने चाहिए। ये लोगों को पता कब चला, जब वो क्लासिकल लर्निंग से एक्वेंटेड हुए तभी उन्हें पता चला कि there should be all the churches need cleansing. जो वो पूरी तरीके से क्लेंजिंग जो है वो चाहते हैं, क्योंकि जो करप्ट प्रैक्टिसेस हैं उनसे क्लेंजिंग चाहते हैं। तो ये ये जो है Huldrych Zwingli, Martin Luther and John Calvin are they are they were sorry Renaissance theologians. Which scholar, और ये ये वाला तो क्वेश्चन अभी थोड़ा सा आउट वो हो गए हैं, यहाँ से मैं बता रही हूँ। Now let's discuss about romanticism. Romanticism ये टर्म जो है रोमांटिक, एक्चुअली रोमांटिसिज्म और रोमांटिक रिवाइवल ये था क्या? It was a revolt against Augustan age, it was a revolt against neo classical age. Neo classical age जो कि बल देती थी ऑर्डरली डिसिप्लिन, ऑर्डरली राइटिंग पे, और रोमांटिक एज जो थी it was against all sort of formalities. तो रोमांटिसिज्म जो वर्ड है मतलब एस्केप फ्रॉम रियलिटी, कि जो इतना ज़्यादा मटीरियलिज्म बढ़ गया था उस समय कि escape from reality, take refuge in the lap of nature. तो who defined romanticism as the renaissance of wonder? Romanticism को Renaissance ऑफ वंडर किसने कहा है? थियोडोर वॉट डंटन ने ये कहा है। ये टर्म जो रोमांटिसिज्म को Renaissance ऑफ वंडर कहा है थियोडोर वॉट्स डंटन ने।
Who defined romanticism as addition of strangeness to beauty? Walter Pater ने ये कहा है कि रोमांटिसिज्म जो है वो ब्यूटी में एक स्ट्रेंजनेस, uh, ऐड करने का एक माध्यम है। तो that is, uh, by, this is a quotation by Walter Pater. Subjectivity, spontaneity, supernatural melancholy, nature, dignity, nobility of an individual, simplicity and revolt against artificiality are some of the characteristics of romantic, romantic movement की शुरुआत मानते हैं 1798 से, जब वर्ड्सवर्थ और कॉलरिज का जॉइंट जो वेंचर है दैट वाज लिरिकल बैलेड्स आया था। ये, आ, जो लिरिकल बैलेड्स एक आगाज़ था कि कॉमन मैन की लैंग्वेज को लिटरेचर में स्थान देना चाहिए, रिजिडिटी ऑफ रूल्स को नहीं स्थान देना चाहिए, जो सबको समझ में आए ऐसी language. A poet is a man speaking to men, ये चीज़ जो है वो पोएम्स में होनी चाहिए। अर्बनाइजेशन, मटेरियलिज्म का प्रभाव लिटरेचर पे नहीं पड़ना चाहिए। और रोमांटिक मूवमेंट है बैक टू नेचर, कि भाई नेचर के पास जो है वो रिफ्यूज़ लेने वाला होना चाहिए। और एक जिसे कहना चाहिए कि रोमांटिक मूवमेंट के जो सी, जो, अ, सीड्स थे वो फ्रेंच रेवोल्यूशन से है। फ्रेंच रेवोल्यूशन जब हुआ था 1789 में, तो उसका इम्पैक्ट जो है वो केवल वहीं तक सीमित नहीं रहा था, बल्कि उसका इम्पैक्ट जो है वो सभी जगह पर पड़ा था। तो उन्होंने कहा था कि जो एज ओल्ड चीज़ें हैं उन्हें हटाकर नई चीज़ें जो हैं वो लाई जा सकती है। A revolt is always possible. तो इसी में ये रोमांटिक, ये सब्जेक्टिविटी यानी कि पोएट के अपने विचार, स्पॉन्टेनिटी, ये एज में लिरिक्स जो हैं वो बहुत जो प्रीडोमिनेंट थे वो लिरिक्स थे। स्पॉन्टेनिटी सुपर इन, इंसान की, अ, इंडिविजुअलिटी पर बल दिया गया था। तो ये सारे के सारे फीचर्स किसके हैं? These are the features of romanticism. The dark lady appears in the sonnets of dark lady sonnets. Shakespeare ने Sonnets लिखे हैं 154। शेक्सपियर के Sonnets में डार्क लेडी, Sonnets का बर्थ प्लेस है इटली, और Sonnets में जो शेक्सपियर ने इन Sonnets को, जिन्हें इंग्लिश Sonnets कहा जाता है, चौदह लाइन की पोएम्स जिसे A B A B C D C D E F E F G G, यानी कि तीन क्वाट्रेन्स और एक कपलेट में बांटा जाता है। ये पेट्रियाकन सॉनेट की तरह नहीं, ऑक्टेव और सेस्टेट में बटे हुए होते हैं। ये है तीन क्वाट्रेन्स और एक कपलेट में। शेक्सपियर के सॉनेट में जो डार्क लेडी है उसका, शेक्सपियर के जो जिसे मैरी फिटन कहा जाता है, हालांकि जानता तो कोई भी नहीं है, dark lady appears in the sonnets of Shakespeare.
The Petrarchan type of sonnet is after the name of Petrarch, who wrote the poems of 14 lines to express his love for. Petrarchan sonnets Petrarch के नाम पे हैं। हालांकि sonnets जो हैं वो पेट्रियार्क ने ही लिखने शुरू नहीं किए थे, sonnets लिखे गए थे गियाकोमो दा लेंटिनी के द्वारा। उसके बाद इन sonnets को जो शेप दिया, इन sonnets को फेमस किया पेट्रियार्क ने। Petrarch was an Italian writer. उन्होंने ये sonnets वो ऑक्टेव और सेस्टेट में बटे हुए थे, आठ लाइन और छः लाइन में। वो sonnets लिखा करते थे अपनी प्रेमिका लॉरा के लिए। तो ये है Laura di Novis. Italy is the birth place of. Sonnet की शुरुआत जो है वो इटली से हुई। चौदह लाइन का पोएम, चौदह लाइन में अपनी सारी बात जो है वो की जाती है, तो that is Italy. It is generally agreed that Shakespeare wrote 28 sonnets about the Dark Lady. Uh, 154 sonnets में से केवल 28 सॉनेट जो हैं वो उन्होंने डार्क लेडी को समर्पित करे हैं। एक से लेकर 126 तक उन्होंने फेयर यूथ को यानी कि अपने पैट्रन को डब्ल्यू एच को समर्पित करे हैं। और uh, लेकिन uh, 153 एंड 154 वो सॉनेट्स हैं जो uh, तो उस पर जो दो सॉनेट्स जो हैं वो कम्प्लीटली डार्क लेडी पे नहीं है, वो Greek god of love Cupid पर है। तो ये मानना चाहिए ये है कि भाई 26 सॉनेट्स ही डार्क लेडी को समर्पित करे गए हैं, तो ये क्यूपिड को समर्पित करे गए हैं। It is generally agreed that Shakespeare wrote 28 sonnets about the Dark Lady, sonnets 127 to 154, but sonnets 153 and 154 are the two versions of a Greek epigram on Cupid. कि भाई ये 153 और 154 क्यूपिड को समर्पित करके लिखे गए हैं, इसीलिए टेक्निकली केवल 26 सॉनेट्स ही डार्क लेडी को समर्पित है। तो these are some of the questions which we have discussed so far. बाकी और क्वेश्चंस जो हैं विल डिस्कस टुमारो। आज भी वीडियो ख़राब हो जाने की वजह से बाकी का काम मैं कर नहीं पाई। तो that's all for today. Thank you very much. Bye bye.